नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news. जो गलती करे या चूक करे और उसके बाद उससे सीख ले, उससे बेहतर इंसान या फिर नेता देश में कोई नहीं होता। लेकिन बार-बार गलती करे और उसको इग्नोर करे और उसको जो है गलथेतरी करे, तो फिर उससे भी बेवकूफ़ या मूर्ख दुनिया में कोई नहीं होता। अब सवा, सवाल ये है कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? मैं ऐसा दरअसल इसलिए कह रहा हूँ कि यूपी में तीन दशकों से कांग्रेस की सरकार नहीं है और उसके जो रवैये रहे हैं, नेताओं के जो गुरूर रहे हैं, अहंकार रहे हैं, ये हम और आपसे ज़्यादा दूर नहीं है। इसके बावजूद priyanka gandhi एक ऐसी नेता रहीं, कांग्रेस की महासचिव रहीं और यूपी चुनाव की प्रभारी भी रहीं, जिन्होंने बखूबी तरीके से अपने आप को हंड्रेड परसेंट दिया, लेकिन ग्राउंड पे उस तरीके से जनता के दिलों को नहीं जीत पाई और ज़्यादा सीटों का मार्जिन नहीं रहा, वो ज़्यादा जीत नहीं पाए। लेकिन अब फिर से जो है काफ़ी दिनों के बाद यूपी का दौरा कर रही हैं और कह रही हैं कि जो गलतियां हुई हैं उसको भूल कर, जो चूक हुई हैं उसको भूल कर फिर से वो एक नई शुरुआत करने वाली हैं, एक नई लड़ाई को लड़ने के लिए आ रही हैं। याद रहे, आपको ये बता दूं कि उन्होंने एक बयान दिया था और कहा था कि यूपी में खास करके उन्होंने कहा था आ, कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ जैसे नारा को लेकर उन्होंने शुरुआत की, कोई फ़र्क उन्हें नहीं पड़ता हुआ दिखा। और अब सवाल ये है कि priyanka gandhi की ये चुनौती क्या हो गई। हम सब ने देखा कि उनके नेताओं पर किस तरीके से कांग्रेस की तरफ से हमला हुआ। हमने देखा कि अजय कुमार लल्लू जो प्रदेश अध्यक्ष थे उनका इस्तीफा हो गया, priyanka gandhi का इस्तीफा मांगा गया लेकिन नहीं हुआ। क्या उनका स्वागत करेंगे? क्या वो समर्थक जो समर्थन मिलेगा जो दो हज़ार बाईस के चुनाव के वक्त, प्रचार के वक्त मिला था? ये तमाम सवाल है। और फिर से रिस्क लेना priyanka gandhi पे क्या दो हज़ार बाईस चौबीस की तैयारी है? ये तमाम सवाल है जिसका इंतज़ार करना होगा। देखते हैं कि priyanka gandhi UP चुनाव यूपी में आकर क्या कुछ कहती हैं और किस तरीके से नई शुरुआत करती हैं। इस नई शुरुआत में कौन-कौन शामिल रहेगा, ये देखना बेहद ज़रूरी है। फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें SPN9news.